डेली कनेडियन न्यूज बुलेटिन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली अट्राग टीवी मैं हूँ अनमतारी को सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हैटलाइन कनेडियन सुबे मिनी टूबा में बरफानी तुफान निजाम जिंदगी दरहम बरं कनेड़ में एडवांस पूलिंग दो मिलिन अफ़राद ने हाग के राही दही इस्तमाल किया एलेक्शन कैनेड़ा मिसिसागा में कई कारिया अपस में टक्रा गई, मुतादित सख्मी अमरीकी सदर टर्म के खिलाव मुखीजे तहकीकात में तेजी आने का इमकान door Roshi Sadar ka双 aad, Saudi Arab ka doorhah Voaked for People's Party of Canada, bring prosperity and freedom We believe in unity in diversity Take ownership of Canada for shared values and dreams We are for giving immigrants the best chance to succeed in Canada I am Tahir Gora, honored to represent Mrs. Saga, Molten Riding for October 21st Federal Elections कर दो Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you as a voter keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes and fight political correctness. It's time for a change. On election day, try something new. Find out more at peoplespartyofcanada.ca Swamikashi Guruji का कहना है कि वो आपकी तमान समस्याओं का हल जानते हैं. Swamikashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हलका दावा करते हैं. Swamikashi Guruji से राप्ता कीजिए 647-765-6311, 647-765-6311, address 565, Markham Road, Scarborough. और अब खबरें तफसील के साथ. Muslim लिग नून के रहनुमा, S.N. अकबाल की मुश्किलात में इजाफा हो गया. S.N. अकबाल के खिलाफ, आंदन से जाइद असासों के इर्जाम पर नई इंकुईरी शुरू की जाएगी. इस हावाले से मज़ीद जानेंगे. चेर्मन नेब जेस्टिस, रिटाइड जावेत अकबाल ने मुस्म लिग नून के रहनुमा, S.N. अकबाल के खिलाफ, इंकुईरी की मन्सूरी दे दी. S.N. अकबाल के खिलाफ, पहले भी नारोवाल स्पोर्ट्स, सिटी, हुर्दबूर्ट की इंकुईरी चारी है. तफसिलान के मुस्म लिग नून के रहनुमा, S.N. अकबाल के मुश्किलात में इजाफा होंगिया. S.N. अकबाल के खिलाफ, आमदन से जायत असासों के लजाम पर नई इंकुईरी शिरू की जाएगी. जराय का कहना है कि चेर्मन नेब जेस्टिस, रिटाइर जावेत अकबाल ना एसान अकबाल के खिलाफ, इंकुईरी की मनजूरी देते हुए, नेब रावल पिंडी को फौरी तोर पर इंकुईरी का हुकम दे दिया है. ख़ियाल रहरें एसान अकबाल के खिलाव पहले भी नारुवाल सपॉर्स, सिटी खुर्डबूर्ड की इंकौरी जारी है. याद रहे नारोवाल स्पोर्स सिटी करप्शन केस में नून लीग के सीनियर रहनुमा ऐसा निकबार वा इल्जाम है उन्होंने खिलाफ गानून तीन अरब रुपे का मनसूबा शूरू किया साबिक विफा की वजीर ने अपने हलके सरहत से चंद सो मीटर पर करोड़ो का मनसूबा बनवाया स्पोर्स सिटी नारोवाल पाक भारस सरहत से आर्ट सो मीटर दूर है सरह के मताबक केस में साबिक डीजी पी, एसबी, अख्तरनवास और रियास पीरजादा का नाम भी शामिल है जबके स्पोर्स सिटी की तामीर में पाकिस्तान स्पोर्स वोर्ट्स ने भी अख्यारात से तजावस किया दूसी जाने वजीर आजम के काईम इनकौाईरी कमीशन को एसन इकवाल के खिलाफ पहला केस दी मौसूल हो गया दसावेस के मताबक एसन इकवाल ने कौमी खजाने को सतर अरब का नुकसान पहुचाया इलक्शन कमीशन इंतखावी जाप्ता इखलाग की खिलाफ वर्जी करने पर चेमें पाकिस्तान पीपस पाल्टी बिलावल बुटो जरदारी समेट अराकीन सुपाईवा कौमें असेमली को हटमी नोटिस जारी कर दिये इस हावाले से मज़ीद जानेंगे इलक्शन कमीशन इंतखावी जाप्ता इखलाग के खिलाफ वर्जी करने पर चेमें पाकिस्तान पीपस पाल्टी बिलावल बुटो जरदारी समेट अराकीन सुपाईवा कौमी असेमली को हटमी नोटिस जारी कर दिये डिस्ट्रिक रिटर्निंग आफिसर नदीम हैदर के मताबिक विलावल बुटो जरदारी निसार खोडो नासिशा, मुकेश चावला, शर्जीर इनाम मेमन, शबीर बजरानी, सरदार खान चांडियो, सुहिल अन्वर सेयाल समेट दीगर को दूसरा और हत्मी नोटिस जारी क उन्होंने बताया कि आज पहले नोटिस का जवाब जमा कराने की आखितारी ताहम जवाब जमाना कराएजाने पर हत्मी नोटिस जारी किया गया है। के बार हम 18 अक्तूबर को कराची में जल्सा करेंगे। याद है कि सिंद असेमली के हलका पिएस क्यारा लाटकाना में 17 अक्तूबर को जिमनी इंतिखाब होना है। ये निशिस्ट ग्रैंड डेमोक्रेटिक आलाइंस के रुकन असेमली मौज़म अली को सुप्रीम कोर्ट की कैनेडा के सूबे मैनी टूबा में शदीद बर्फानी तूफान के नतीजे में निजाम जिन्दगी दरहम भरम हो गया। तूफान के नतीजे में फर्स नेशन कमिन्टी को दूसी जगा मुंतकिल किया जा रहा है। जबके सैक्रो अफराद पना की तलाश में हैं। शदीद तूफान के नतीजे में हजारों अफराद बिजली से महरूम हुए और हकूमत की जानेब से स्टेट आफ एमर्जनसी का ऐलान किया गया। कैनेडिन रैट क्रॉस के एक तर्जुमान के मताबक एक हजार अफराद के लिए एक एमर्जनसी शेल्टर आर बी सी कन्वेंशन सेंटर में बनाया गया है जबके मजीद एक हजार अफराद के लिए एक और शेल्टर बनाने की तैयारी चारी है। मैनी टूबा हाइडरो की जानित से कहा गया है कि पड़ोसी सूवों की मदद इप्तिदाई तोर पर बिजली बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका कहना था कि सूवे के कुछ अलागों में सफ मेहनत करने की जरूरत है जिसका मत्तब है कि कुछ अफराद को एक हफ्ते तक बिजली की बंदिश का सामना रहेगा। कैनेड़ा में इंतखाबात का मौसम है जबके इस सिलसले में सियासी जमातों की सरगर्मिया भी अरूच पर हैं। पॉल के मताबिक कोई भी जमात अकसरियत के साथ हकूमत बनाती नाज़र नहीं आ रही है। इस हوالے से मज़ीद जानेंगे। कैनेड़ा में इंतखाबात का मौसम हैं जबके सिलसले में सियासी जमातों की सरगर्मिया भी अरूच पर हैं। मकामी मीडिया के पॉल के मताबिक वजीर आज़र की दोड़ के लिए दो बड़ी जमातें लिबर्स और कंसरवेटिव 33 पीसद के साथ एक दूसरे को टकर दे रहे हैं। ताहम अकसरियती हकूमत के इमकानात कम हैं। विफाकी रहनुमाओं के मुबाहिसे के बाद NDP और ब्लॉक क्यूबिको की मगबूलियत में इज़ाफा हुआ हैं। पॉल के मताबिक कंसरवेटिव को 32 चार्या 4 पीसद जबके लिबर्स को 31 चार्या 8 पीसद की हमायत हासिल है। कंसरवेटिव मगबी कैनिडा में आगे हैं जबके ऑंटेरियो, क्यूबिक और एटलांटिक कैनिडा में लिबर्स को बरतरी हासिल है। कंसरवेटिव और लिबर्स दोनों ने बलॉक के ज़ाफे के साथ ही क्यूबिक में अपनी हिमायत में कमी देखी हैं। ताहम निव डेमोक्रेट्स अभी भी क्यूबिक में जदोजहत कर रहे हैं। वो निशिस्ते हासिल कर सकते हैं। मुल्क के बाकी हिस्सों में मुम्किना तोर पर काम्याफ हो सकते हैं। एलक्शन कैनिडा की जानिब से फरहम करदा नए आदाद व शुमार में कहा गया है कि एडवांस पॉलिंग के पहले दो दिन में दो हजार पंड़ा के मकाबले में वोर्टर ट्रान ओर्ट में 25 इजाफा हुआ है। इस हमाले से मज़ीद जानेंगे। कैनिडा में इंतखाबाद के सिलसले में जुम्हे के रोज से शुरू होने वाली एडवांस पॉलिंग का मरहला मकमल हो गया है जिसमें दो मिलियन के गरीब अफराद ने हक के राइद व शुमार में कहा गया है कि एडवांस पॉलिंग के पहले दो दिन में 2015 के मकाबले में वोटर टरन आउट में 25 पीसद इजाफा हुआ है एलक्शन कैनिडा के मताबिक इप्तिदाए आदद और शुमार से जाहिर होता है कि जुम्ह और हफ़ते के रोज तकरीबन दो मिलियन अफराद ने कैनिडा भर में अपना हक के राइद ही इस्तिमाल किया दो हज़र पंदर में से 20.8 पीसद थे अगर्चे ये इजाफा बहुत ज्यादा है ताहम इलक्शन कैनिडा का कहना है कि इस आदाद और शुमार में वो लोग शामिल नहीं है जिन्होंने मकामी दफातिर कैम्स में इजाफी सर्विस पॉइंट्स या खुसूसी बैलिट के जरिये वोट डाले मिसी सागा में हाइवे 401 पर कई गारिया अपस میں टक्रा गी जिसके नतीजे में मुतादित अफराद जख्मी हो गए मज़िद जानेंगे इस रिपोर्ट में मिस्स हागा में हाईवे 401 पर कई गाड़ियों के तसाद उनके बार एक 14 साला बच्ची को ट्रामा सेंटर मुन्तकिल कर दिया गया हादसा विंस्टन चर्चल बॉलिवर्ड के करीब शाहरा की मश्रकी हुदूद में पेश आया ऑंटेरियो प्रोविंशल पुलिस के मताबक हादसे में छे गाड़ियां एक दूसे से टकराई ओपीपी ने बताया कि 9 अमर लड़की को शदीद सख्मी हालत में अस्पताल ले जाया गया जब कि दीगर अफराद को मामूली चोटे आएं जिनने टीवी अमदाद के लिए अस्पताल मंदख्ल कर दिया गया पुलिस के मताबक तमाँ जख्मियों की हालत खत्रे से बाहर है तसादम की वज़ा मालूम नहीं हो सकी है ताहम पुलिस ने तसादम की तहकीकात करने के लिए ट्रीफ आलगर रोट और विंस्टन चर्चल बॉलिवोड के दर्मयान हाईवे 401 एस्ट बाउंड बंद कर दी अमरिकी एवान नमाइंडगान की स्पिकर नैंसी पेलोसी ने कहा है कि हाउस की कम्योटि को सबूत हासिल करने के लिए तेज़ी से काम करना होगा ताकि ये तायून किया सके कि सदर्ट टरम्प की खिलाव मौफिजे की तहड़िक लाई जाए या नहीं इस हावारे से मज़िद जानेंगे अमरिकी कांगरिस के इजलास के बाद सदर्ट टरम्प के खिलाव मौफिजे की तहड़िकात में तेज़ी आने का इमकान है एवाने नुमाइंदगान की स्पीकर नैंसी प्लोसी ने कहा है कि हाउस की कमेटियों को सबूत हासल करने के लिए तेज़ी से काम करना होगा ताकि ये तायून किया सके कि क्या सदर्ट टरम्प के खिलाव मौफिजे की तहरी लाई जाए या नहीं एवाने नुमाइंदगान की स्पीकर नैंसी प्लोसी ने कहा है कि हाउस की कमेटियों को सबूत हासल करने के लिए तेज़ी से काम करना होगा ताकि ये तायून किया जा सके कि क्या सदर्ट टरम्प के खिलाव मौफिजे की तहरी लाई जाए या नहीं वाज़र है कि अमरीकी कांग्रेस के कुछ हरकान दो हफ़ते की तातिलात के दोरान दार रहुमत वाशिंग्टन में मौजूद रहे और एमान नुमाइंदगान की तीन कमेटियों ने सदर के मुबयन अमावाखसे से मुतालिक अपनी तहकीकाश चारी रखी इस दोरान उन्होंने महकमे खार्जा समेथ मुक्तलिफ एदारों के एहलकारों को शहादतों के लिए समन जारी रखे वाज़र है कि अमरीकी चैनल की जानेब से एक रिपोर्ट जारी की गई थी जिसमें कहा गया था 51 पीसद अमरीकी टरम को ओदे से हटाना चाते हैं रुसी सदर विलादी मीर प्यूटन बारह साल बाद साओधी अरब के दारों हकूमत रियास पहुंचे जहां उनकी आमद पर शाही महल में उनका पुर्टकबाद इस रिपोर्ट में रुसी सदर विलादमेर प्यूटन ने 12 साल बास सओधी अरब का सरकारी दोरा किया सदर विलादमेर प्यूटन 12 साल बास सओधी अरब के दیارलहकूमत रियास पहुंचे उनकी आमद पर शाही महल में सओधी फर्मारावाश शास सल्मान बिन अब्दलाजीज ने महमान सदर का वालिहाना इस्तक्बाल किया इस दोरान दोनों मुमाले के कामी तराने और सओधी रिवायती मौसिकी भी बजाई गई मुक्तसर सी मुलाकात के बाद शाह सल्मान और सदर प्यूटन के दर्मियान बजापता मुजाकरात का इनकाद हुआ मुजाकरात में दोनों मुलकों के दर्मियान दो तरफा तालुकात के मुखतलिव पहलों पर तबादले ख्याल किया गया सदर प्यूटन के दोरे के दोरान सवधी अरब और रूस के दम्यान दो अरब डॉलर से जाये माईलत के मौहाइद और समझधों पर दस्खत लिए जाएंगे रूसी सदर सौधी अरब के साथ मिलकर काम करने की यकीन दिहानी की थी अब तक की लिए इतना ही मज़िद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहे हैं टैक टीवी झाल